Hello friends, welcome in our channel. मैं हूं आपका दोस्त govind sharma. जैसे कि आपको पता है कि हम पढ़ रहे हैं विजेता बैच, और विजेता बैच में पहला ही टॉपिक हम पढ़ रहे हैं लोक नृत्य। हमने कुछ राज्यों के लोक नृत्य पढ़ लिए हैं। आज की क्लास में हम बात करेंगे आगे के लोक नृत्य के बारे में। कुछ राज्य मैंने आपको करा दिए हैं, ये कितने भी मैं आपको चीजें करा रहा हूं लोक नृत्य, क्लासिकल डांस, ये हम पढ़ रहे हैं एक किताब से जिस किताब का नाम है पिनेकल स्टैटिक जीके। बहुत शानदार किताब है। ये किताब अपने आप में रामबाण साबित होगी। आप इस किताब को परचेज कर सकते हैं। इस किताब को आप ऑनलाइन और किसी भी बुक्स सेलर से परचेज कर सकते हैं। अपने आप में एसएससी की दुनिया में ये किताब एक नंबर की किताब है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। चले चलते हैं आज की क्लास में। आज की क्लास में हम बात करेंगे मेघालय। मेघालय मेघालय आपको पता है कि मेघालय में दुनिया की सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, इसलिए इसका नाम मेघालय पड़ा। मेघालय में गारो, खासी, जैंतिया तीन पहाड़ियां पाई जाती हैं और यही तीन जनजातियों के नाम भी हैं। ये तीनों पहाड़ियां कीप के आकृति की हैं, इसीलिए यहाँ पर जो बादल हैं वो ट्रैप हो जाते हैं और वर्षा होती है। दुनिया की सबसे ज़्यादा वर्षा मेघालय में, जो कि 1080 सेंटीमीटर या लगभग 1100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा के रूप में होती है। इसमें अलग-अलग समुदाय यहाँ पर रहते हैं, तो अलग-अलग नृत्य यहाँ पर किए जाते हैं जो कि इस प्रकार यहाँ पर रहने वाले हैं। तो जल्दी से आपका पहला नृत्य हो गया लाहो। तो लाहो याद हो जाएगा। लाहो किस राज्य का विशेष नृत्य है? आंसर होना चाहिए मेघालय। मेघालय में लाहो नृत्य जैंतिया जनजाति करती है। यह बेदिन खल्लम उत्सव के दौरान किया जाता है। यह पुरुष और महिलाएं दोनों करती हैं। और जब मेघालय की हार्प जनजाति इस नृत्य का प्रदर्शन करते हैं तो वांगला नृत्य के रूप में जाना जाता है। तो याद रखना, वांगला नृत्य भी किस राज्य में है पूछा जाएगा। वांगला नृत्य बेटा कई बच्चे पश्चिम बंगाल में लगा देते हैं, लेकिन वांगला नृत्य आपका मध्य सॉरी क्या बोल रहा हूं, मेघालय का प्रसिद्ध नृत्य है जो कि हार्प जनजाति के द्वारा किया जाता है। लाहो नृत्य आपका मेघालय में है, याद रख लेंगे, बहुत बढ़िया। उसके बाद यहां से इसी स्लाइड से बेदिन खल्लम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? आंसर आ जाएगा बेदिन खल्लम मेघालय का प्रसिद्ध त्योहार है। आपको बहुत सारी जानकारियां मैं दूंगा। देखो सभी चीजों की मैं ट्रिक नहीं बना सकता हूं, इसलिए नहीं बना सकता हूं बेटा कि ट्रिक याद नहीं रहती हैं। आप अपने दिमाग को थोड़ा सा शार्प बनाएं और थोड़ा सा अच्छा बनाएं। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, नोंग क्रेम, नोंग क्रेम, नोंग क्रेम नृत्य मेघालय में है, याद रखना। नोंग क्रेम उत्सव शरद ऋतु के दौरान खासी पहाड़ियों पर मनाया जाता है। खासी लोगों का पांच दिवसीय धार्मिक त्योहार इसका नोंगक्रेम नृत्य के रूप में लोकप्रिय है। याद रखेंगे मेघालय का प्रसिद्ध उत्सव जो आपका है नोंगक्रेम, ये एक नृत्य फॉर्म में भी किया जाता है। आगे चलेंगे, अगला बहुत बढ़िया क्वेश्चन, ये इंपॉर्टेंट लगा देना, चाड सुकारा। चाड सुकारा किस राज्य में? मेघालय में। तो भाई सूखने नहीं दे रहा, वहां पर मेघ इतने बरसते हैं कि सुकारा नहीं है, सुकारा नहीं है।
है ना। चाड सुकारा मेघालय का लोकप्रिय नृत्य है, बुआई उत्सव के रूप में मनाया जाता है। यह हर साल जैंतिया हिल्स के पन्नार लोगों के द्वारा मनाया जाता है। तो चाड सुकारा बहुत शानदार त्योहार है। पेपर में कम से कम हजार बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो अगला आपका स्लाइड रह जाएगी। ये देखो चाड सुकारा हो या साद सुख, सूख गया भाई वहां तो कुछ नहीं सूखेगा, मेघालय में कुछ नहीं सूखेगा, तो सूख आ जाए जहां, चाड़ आ जाए जहां, है ना, सुकारा जहां शब्द आ जाए तो आप याद रखना ये शब्द आपके कहां पर हैं, मेघालय में पूछे जाते हैं। साद सुख, साद सुख माइनसिस एक वार्षिक वसंत त्योहार है जो फसल रोपण के उत्सव के जश्न के रूप में मनाया जाता है। उसके बाद है डोर सेगाटा। डोर सेगाटा नृत्य महोत्सव भी एक नृत्य है जिसमें महिलाएं नृत्य के दौरान अपने पुरुष साथी की पगड़ी उतारने की कोशिश करते हैं। अब तुम देखो मेघालय में एक, एक, एक टोपी पहने हुए इंसान है और उसकी पत्नी उसकी टोपी उतार रही है। क्यों उतार रही है? वो उसको बोल रही है कि भाई साहब मैं अकेला क्यों बारिश में भीगूंगी, मैं तो तुम्हारी टोपी उतारूंगी, तुम भी भीग लो। तो डोर सेगाटा किस राज्य का प्रसिद्ध है? मेघालय का है। ये इंपॉर्टेंट है, मैं बता चुका हूं। बेदिन खल्लम, बेदिन खल्लम प्रत्येक वर्ष जुलाई में जैंतिया हिल्स पर आयोजित होने वाली जैंतियास उत्सव का प्रमुख नृत्य है। तो बेदिन खल्लम याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। अब मैंने यहाँ पीछे बताया तुम्हें वांगला नृत्य किस राज्य का है। वांगला नृत्य उत्सव का एक भाग है। यह फसल के बाद पतझड़ में मनाया जाता है। गारो जनजाति का प्रमुख त्योहार है वांगला। इसमें बेटा ड्रम बजाए जाते हैं, याद रखना वांगला महोत्सव में ड्रम बजाए जाते हैं। हंड्रेड ड्रम्स फेस्टिवल है ये। उसके बाद मिजोरम, मिजोरम को मेरे यहाँ से याद रखना मजे से, मजे से मिजोरम। देखो चेराओ, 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 मजे को क्या बोलते हैं? चाव से खा रहा है, मजे से खा रहा है। चेराओ, चेराओ मिजोरम, याद रखना, थोड़ा सा राइमिंग हो जाएगी। और ये इंपॉर्टेंट है, मिजोरम का ये नृत्य बांस की छड़ियों पर किया जाता है। बीजा हे या बम्पर फसल के उत्सव पर एक परिवार इस चेराव नृत्य को करता है, याद रखेंगे। देखो बम्बो, ये यहाँ पर ये देखेंगे, यहाँ डंडी ही बिछी हुई है और इन डंडियों पर ये नृत्य किया जाता है। ये डंडी यहाँ पर बिछी हुई है, तो आपसे पूछेगा चेराव नृत्य किस प्रकार का डांस है, तो आंसर आएगा यह एक बांस नृत्य की फॉर्म में किया जाता है। उसके बाद चेलम है ना भाई, चेलम है भाई, चेले चिलम पी लेगा तो मजे आएंगे, तो मिजोरम हो जाएगा चेलम। मिजोरम, मिजोरम का एक डांस है चे, चेलम, और मिजोरम का एक डांस है चेराओ, याद रख लेंगे। चापकर कूट महोत्सव के दौरान इसको मनाया जाता है, याद रखेंगे। चापकर कूट महोत्सव भी किस राज्य का है बेटा, याद रखना ये आपका मिजोरम का है। इसमें मजे से लोग अपने महत्वपूर्ण त्योहारों के रूप में मनाते हैं चेलम, चेलम, चेलम। उसके बाद है जंग तालम, जंग तालम, जंग तालम भी कहाँ है? जंग तालम भी आपका मेघालय के अंदर मनाया जाता है।
उसके बाद सोलकिया नृत्य है ना, सोलकिया नृत्य, देखो सोल किया, उसने क्या किया, सो किया, मैं तो ऐसे बोल रहा हूं सोल किया मत बोलो इसको, सो किया। उसने क्या सो किया, अपना मजा सो किया। तो सो किया नृत्य या फिर सोलकिया नृत्य मिजोरम का एक प्रसिद्ध नृत्य है, याद रखेंगे, मिजोरम में प्रचलित है। सो का अर्थ होता है दुश्मन का कटा हुआ सिर और ला का अर्थ होता है नृत्य, यानी कि जैसा समझ में ज्ञान के साथ किया जाता, इससे बेहतर समझ और ज्ञान के साथ किया जाता है। उसके बाद करेंगे अगला खुल्लम खुल्ला, है ना, ऐसे देखो ऐसे याद हो जाएगा ना, खुल्लम खुल्ला मजा करेंगे तो खुल्लम खुल्ला मजा, मजे से क्या आ गया मिजोरम। तो खुलाम नृत्य या खुल्लम नृत्य भारत के किस राज्य में किया जाता है, मिजोरम में किया जाता है। खुआंग चावी के समारोह के दौरान किया जाता है। खुल और आम शब्द का अर्थ होता है अतिथि और नृत्य, यानी कि इस नृत्य को गांव के मेहमान करते हैं, तो खुलम नृत्य को गांव के मेहमान करते हैं, इस बात की चर्चा दिमाग में आनी चाहिए। उसके बाद ये देखो चोंगला ईजोन, चोंगला इजोन मिजो समुदाय का एक प्रसिद्ध नृत्य है जो पावी के नाम से भी जाना जाता है। चोंगला ईजोन है, ई जोन, अरे ई जोन में वर्षा ज्यादा होती है, ऐसे याद रख लो, ई जोन में वर्षा ज्यादा होती है। अरे बोलो एक बार फिर से, ई जोन में वर्षा ज्यादा होती है। तो चोंगला ईजोन नृत्य किस राज्य का प्रसिद्ध है? मिजोरम का प्रसिद्ध है। ये क्या है? लान गलम, है ना, ये तय साइलेंट होता है इसमें, लान गलम बोलेंगे इसको। ये पूमा जाई के संगीत का उपयोग करके पूरे राज्य में किया जाता है। याद रखना, महिलाएं और पुरुष दोनों करती हैं। यह लोकप्रिय पहते नृत्य है, याद रख लेंगे, याद रख लेंगे। लान गलम, भाई लान गल गया, इतनी इतनी इतने इतने मजे आए कि नाचते नाचते आपका लान गल गया। लान मतलब आपका पार्क गल गया, मजे आए पूरे। उसके बाद नागालैंड, नागालैंड में याद रखना नागालैंड की राजधानी क्या है, ये आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएंगे। उसके बाद कु कु ई फैतो नृत्य, कुकी फैतो नृत्य, कुकी फैतो नृत्य नागालैंड में किया जाता है ना। आपको अगर न्याग लकड़िया हुआ की तो भाई सब के कहेंगे कुकी है, कुकी है भाई, कुकी न्याग लकड़ाई, कुकी क्या लकड़ाई, न्याग लकड़ाई। तो कुकी नृत्य आपका नागालैंड में है, याद रख लेंगे। उसके बाद नोकी तेकर, नोकी तेकर नृत्य नागा जनजाति करती है, याद रखेंगे। नोकी है ना, नोक से नाग का सर कुचल दो, नोक से नाग का सर कुचल दो। तो नोकी नृत्य कहां पर है? नागालैंड में है। उसके बाद है मेलो फिटा नृत्य, फिटा है ना, मेलो, मेलो, मेलो में क्या फेंट गया? नाग फेंट गया मेलों में। अरे मेलों में नाग फेंट गया काका। यह नृत्य अंगामी नागाओं द्वारा फरवरी माह में संकीर्णी उत्सव के दौरान मनाया जाता है। ये क्वेश्चन बन जाएगा, सेकरणी उत्सव किस राज्य का प्रसिद्ध है? आंसर आएगा नागालैंड का। अब देखो चांगलो, भाई चांग, चांग लो, चांग लो, चांग लो। अब इसको मैं याद रखता हूं चांग लो, चोच से, चोच, और चोच किसकी होती है? नाग की होती है, है ना। चांगलो, चांगलो यानी कि चोच लो भाई, नोच लो, किसको नोच लो? नाग को लो, लोच लो, नांग लो, तांग लो, छांग लो, अब बताओ कैसे कैसे नाम है मेरे भाई। चांगलो नृत्य सुवाला नागालैंड की चांग जनजाति के द्वारा फसल के मौसम के रूप में तीन दिवस में किया जाता है, याद रखेंगे। उसके बाद लैंगन you, Langan you नृत्य किस राज्य का प्रसिद्ध है? ये भी नागाओं के द्वारा किया जाता है नागालैंड में। जेलियांग बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, बहुत शानदार है, बहुत बढ़िया है। यह नागालैंड में माउंट बैरल की पहाड़ियों पर जेलियांग नागाओं द्वारा किया जाता है। याद रखो जेलियांग नृत्य है ना। अब मैंने बताया जेलियांग, जेड़ी लिया भाई, के है जेली, जेली मतलब जेली, जेली हरियाणा में बोलते हैं ना जेली, भाई जेली लिया के हो गया नाग लकड़ाई। तो इसमें देखो जेली नाग, जेली नाग, जे-, जेली लिया नाग लकड़ाई, तो जेलियांग नृत्य कहाँ है? नागालैंड में। थोड़ा सा राइमिंग और थोड़ा सा देख लेना इसको। उसके बाद रंगमा है ना भाई, रंगमा, रंगमा नृत्य कहाँ है? तो रंगमा, रंगमा नृत्य कहाँ है? आपका नागालैंड में है। याद रखना ये आमतौर पर नगाड़ा त्योहार का एक हिस्सा है जो कि पुरुषों के द्वारा दर्शाया जाता है। रंग मा, मा रंग मा, याद रखना नागालैंड का है। नागालैंड के कुछ अन्य नृत्य हैं चंगाई नृत्य, चांग सांग नृत्य और मेन्यू ओशो नृत्य, खुप्पी लिली नृत्य, याद रखेंगे तितली नृत्य जेलियांग मनाते हैं। भाई साहब एक सेकंड रुक जाओ, बस याद हो जाएंगे नागालैंड के नृत्य। कुछ और भी नृत्य नागालैंड के आपको यहां पर दिखाई दे रहे होंगे। लेसु लिप्तु इसमें इंपॉर्टेंट है, लेसु लिप्तु याद रखना, लेसु लिप्तु। अब मैं इसको याद कैसे रखता हूं, लेसु लिप्तु, लेसी को याद बना लो, लेसु को लाश और लिप्तु से बना लो लपेट दी गई। जब नाग लड़ जाएगी तो लाश बन के लपेट दिए जाओगे, सीधी बात है। एक आलू यट्टू भी है, ये भी इंपॉर्टेंट है। जब लेसु लिप्तु, जब लाश हो जाएगी तो बोरी में आलू की तरह लपेट दिए जाओगे। क्यों? क्योंकि नाग, नाग ने डस लिया था। तो आलू यट्टू नाग नागालैंड में है, लेसु लिप्तु नाग नागालैंड में है, याद रख लेंगे। कोन्याक जनजाति मनाती है ओलू यट्टू नृत्य को, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। कुछ नृत्य जो आपके हैं वो नागालैंड के मैंने करा दिए। उड़ीसा, अरे भीतर होले कनिका नहीं तो उड़ जाएगी कनिका। तो उड़ीसा में कौन सा नेशनल पार्क है? आपका आंसर आएगा भीतरकनिका नेशनल पार्क। सिमलीपाल, ये सिमलीपाल नेशनल पार्क भी उड़ीसा के अंदर ही है। तो हम बात करेंगे नृत्य की। उड़ीसा उड़ गई है ना, रणपा, रणपा, है ना भाई, रणपा, रण कर ले। अब रण कर लेंगे, रण में क्या होगा? लोगों को उड़ा दे भाई, उड़ा दे, मार दे, काट दे, पीट दे। रणपा, रणपा उड़ीसा नृत्य। याद रखना, भगवान कृष्ण की बचपन की कहानियों के साथ साथ ड्रम संगीत के साथ इसको किया जाता है, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। धनु यात्रा इंपोर्टेंट बहुत है। धनु यात्रा, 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 यात्रा। धनु यात्रा एक वार्षिक नाटक आधारित ओपन एयर थिएटर है जो कि उड़ीसा के बारगढ़ में मनाया जाता है। धनु यात्रा, देखो अगर पैदल करें तो यात्रा बोलेंगे, अगर उड़कर करेंगे तो यात्रा बोलेंगे, बस इतना है। धनु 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 यात्रा। उसके बाद अरे दस कट्टे लेकर उड़ गई वो मेरे, दस कट्टे, दस कटिया, दस कटिया गायन शैली, हजार बार बता चुका दस कटिया गायन शैली किस राज्य की प्रसिद्ध है? दस कट्टे लेकर उड़ गई वह मेरे, तो दस कट्टे उड़ीसा राज्य की प्रसिद्ध है। उड़ी दस कटिया उड़ीसा का दो पुरुषों के द्वारा किया जाने वाला आदिवासी नृत्य है, याद रखना हो। दस कटिया गायन शैली और दो पुरुषों के द्वारा किया जाने वाला दस कटिया डांस भी आपका कहां पर है? उड़ीसा में है। बहुत बढ़िया। गोटी पुआ भाई, भाई गोटी पुआ है ना, जिसने भी पौआ मारा है आज तक वो उड़ ही गया है, तो उड़ीसा पुआ, गोटी पुआ, गोटी पुआ। अब इंपॉर्टेंट है गोटी पुआ, जो उड़ीसी क्लासिकल डांस है वो गोटी पुआ का ही एक हिस्सा रहा है प्राचीन समय में। गोटी पुआ या बंद नृत्य उड़ीसा का है। भगवान जगन्नाथ और कृष्ण की स्तुति में महिलाएं इसका वेश धारण करती हैं, यानी कि जो युवा लड़के होते हैं वो महिलाओं के कपड़े पहनकर भगवान जगन्नाथ और कृष्ण की स्तुति में ये नृत्य करते हैं। याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। उसके बाद दाल खाई और उड़ गई, वह वह उसने दाल खाई और उड़ गई, तो वह दाल खाई नृत्य या दाल खाई महोत्सव उड़ीसा का फेमस है, आदिवासी संबलपुर जिले में इसको मनाते हैं। उसके बाद डंडा नाटा, डंडा नाटा। अब भाई अगर कोई नाट रहा था किसी चीज को तुम, तो तुम क्या ले आए? डंडा ले आए। जैसे तुमने उसको डंडा मारा वो उड़ गया, मतलब भाग गया वहां से। तो डंडा नाटा या डंडा यात्रा उड़ीसा की है, गंजम जिले में की जाती है, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। उसके बाद धेमसा नृत्य आपका उड़ीसा में है, याद रखेंगे धेमसा, धेमसा। रंगबत्ती, भाई कौन सा नृत्य है? रंगबत्ती। भाई ज्यादा रंग बत्ती हो गए थे, या फिर होली पर रंग बत्ती यानी रंग ज्यादा ही उड़ा दिए हमने, याद रखेंगे रंगबत्ती आपका किया जाता है। सकी, कंधई, ये इंपॉर्टेंट है, कंधई नृत्य, कंधई, धई धई धई, कंधई कठपुतली शो है बेटा। तो पूछा गया पेपर में कि कठपुतली नृत्य कहाँ किया जाता है, अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो राजस्थान इसका सही आंसर होगा, अगर कंधई कठपुतली पूछ ले तो इसका उड़ीसा सही आंसर होगा। याद रखना बाघा द टाइगर डांस, अब टाइगर आ जाता तो सब उड़ जाते हैं, भाग जाते हैं, तो टाइगर डांस कहाँ किया जाता है? ये आपका किया जाता है उड़ीसा राज्य में। चेती घोड़ा, भाई चेती घोड़ा ना उड़ जाता भाई, कति कति आखर भाजता है भाई, उड़ है कति भाई, ऐसी स्पीड बांध दे। चेती घोड़ा महोत्सव याद रखना, मछली पकड़ने वाले इसको करते हैं, ऐसे घोड़े की ड्रेस ही पहनते वो लोग। मेघा मेधा नाचा, मेधा नाचा मुखोटा नृत्य है, उड़ीसा के तटीय जिलों में किया जाता है, है ना, मेधा नाचा। चंगू नृत्य, अरे चंगू, अरे चंगू, अरे चंगू, चंगू नृत्य कहाँ किया जाता है? उड़ीसा में। संबलपुरी, संबलपुर जिला उड़ीसा में है, याद रखना। दाल खाई का ही दूसरा रूप है, राधा और कृष्ण की स्तुति में इसको किया जाता है। उसके बाद केला कैल, केलूनी, हाँ केला कैलूनी, अरे भाई वो बोल रहा है केला लूनी, केला नहीं लूंगी, मतलब भाग ले यहां से, उड़ जाए, केला लेना पड़ेगा भाई, केला लूनी, मैं नहीं लेती केला। सांपों को पकड़कर अपना जीवन व्यतीत करने वाले लोग केला समुदाय के हैं, जो कि इस नृत्य को बड़े हास्य के साथ परफॉर्म करते हैं। देखो ये इंपॉर्टेंट है। घुमरा नृत्य कालाहांडी जिले में किया जाता है। अगर घूमर पूछे तो राजस्थान है, अगर घुमरा पूछे तो आपका आंसर है उड़ीसा, उड़ीसा और उड़ीसा। पाइका बहुत इंपॉर्टेंट है, पाइका है ना, पाइका उड़ीसा, पाइका उड़ीसा, पाइका उड़ीसा, आ आ रहा है इसमें, आ आ रहा है, उड़ीसा में भी आ, पाइका में आ। मुंडा जनजाति करती है इस बात को याद रखेंगे, ये एक प्रकार का मार्शल आर्ट है। अब हम बात करेंगे पंजाब राज्य की। पंजाब राज्य एक भी नेशनल पार्क नहीं है, पंजाब राज्य में जनजातियां भी निवास नहीं करती हैं, याद रखना, ध्यान रखना। उसके बाद बंगा या बागा या बागा नृत्य बहुत इंपॉर्टेंट है। पंजाब का मार्शल आर्ट नृत्य कौन सा है? बागा। इसे भांगड़ा के नाम से भी जाना जाता है। फसल उत्सव या बैसाखी के दौरान इसको प्राय किया जाता है, बागा। उसके बाद गतका बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है पेपर में। पंजाब का मार्शल आर्ट कौन सा है? गतका, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे, गतका। गिद्दा सबको याद है, गिद्दा पाऊं गिद्दा पाऊं, ए मेरी भाण गिद्दा पाऊं गिद्दा पाऊं, याद हो जाएगा। किकली, भाई जब भी भांगड़ा करते हैं तो किकली करते हैं। देखो ऐसे महिलाएं घूमती हैं किकली की तरह, किकली की तरह घूमती हैं जब भी भंगड़ा पाते हैं, ओए शाबा ओए शाबा करते हैं, तो किकली नृत्य याद रखना, याद हो जाएगा पंजाब में। गिद्दा ये हो ही गया। देखो यहां पर मालवई गिद्दा पुरुष करते हैं, मालवा क्षेत्र के पुरुष करते हैं, याद रखना।
उसके बाद गिद्दा तुम कर ही सकते हो, पंजाब में कटाई महोत्सव, गिद्दा गिद्दा पावा गिद्दा पावा जूली, गिद्दा पाले जूली, गिद्दा पाले। मुस्लिम पवित्र पुरुष जूली द्वारा किया जाता है, पुरुषों द्वारा जूली नृत्य किया जाता है, जिसको पीर भी कहते हैं, है ना। ये जूली गिद्दा कर ले, भांगड़ा पाले, याद कर ले, गतका कर ले, ये सारे पंजाब के नृत्य हैं। जागो भाई, जागो नृत्य बहुत इंपॉर्टेंट है। जागो ग्राहक जागो, जागो दुल्हन और दुल्हे दोनों के मातृ परिवारों द्वारा मनाए जाने वाला प्रसिद्ध पंजाबी उत्सव है। जागो ग्राहक जागो। लुड्डी नृत्य पूछ ले आपसे, वो भी पंजाब में है। टेढ़ी मेढ़ी और सांप की तरह जब हम अपने शरीर को बनाते हैं तो ये लुड्डी नृत्य पंजाब का बन जाता है। तो आज की कक्षा में हमने बहुत सारे नृत्य करने की कोशिश की है। I hope आपको ये क्लासेज पसंद आ रही हैं, विजेता बैच पसंद आ रहा है। बेटा इस क्लास को लाइक जरूर किया करो। जो क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं वो क्वेश्चन भी आप जल्दी से बता दें। आपका क्वेश्चन, आज का क्वेश्चन है कि वजूबूर शैली किस राज्य की या किस क्लासिकल डांस की प्रसिद्ध शैली है। ये क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। जय हिंद, जय भारत।